हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब लोग? ये बताइए, आज तक जो वीडियोस, प्रॉब्लम, ट्रिक्स जो भी बताया है वो आप सभी को समझ आया होगा। मुझे पूरा भरोसा है कि आप 200% प्रॉब्लम सॉल्व हुई होंगी। चलिए आज की बात करते हैं। वीडियो लाने का ये मोटिव है मेरा कि जो लोग अभी तक प्रॉब्लम पूरी तरह से सॉल्व नहीं कर पाते हैं उन लोगों के लिए मैंने नया batch शुरू किया है जो कि 5 नवंबर से मेरा शुरू हो जाएगा। और इस बैचेस में मैं बारीक से बारीक चीज़ें कवर करूंगा, चाहे वो फर्स्ट जनरेशन का स्कीमेटिक हो, चाहे वो ट्वेल्थ जनरेशन का स्कीमेटिक हो, जो भी कॉन्सेप्ट होंगे इसमें वो सब हम इसमें कवर करेंगे। जिस तरह मैं मदरबोर्ड को रिपेयर करता हूँ उस तरीके से आप भी अगर करना सीखना चाहते हैं तो मेरे कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने आप को अपग्रेड कर सकते हैं। कोर्सेज लिमिटेड सीटें हैं जिसका लाभ आप उठा सकते हैं। इसमें लेटेस्ट जनरेशन के कॉन्सेप्ट और हम इस सेक्शन में आपको टाइप सी का कॉन्सेप्ट भी बताएंगे, टाइप सी के बारे में कैसे वो काम करता है, कैसे आप टाइप सी के कॉन्सेप्ट को रिपेयर कर सकते हैं या फिर कैसे आप डायग्नोस कर सकते हैं जब आपके टाइप सी में 5 वोल्ट बन रही होती है, 19 नहीं बन पाती, तो उस केसेस में आप कैसे ट्रबल शूट कर सकते हैं, उस चीज़ को भी हम इसमें कवर कराएंगे। Volt in section, core section, stand by section और आजकल जो एमई को क्लीन करने की प्रोसेस जो बताया जा रहा है उसको भी हमें कवर करना होता है इस कोर्स में। और साथ में कवर करते हैं क्या जो आजकल के एरर आ रहे हैं क्लीन करते समय। और आजकल आप देख रहे होंगे बायोस में पासवर्ड का इशू बहुत आ रहा है, वो पासवर्ड कैसे रिमूव करते हैं बायोस की मदद से, हैक्स की मदद से, वो भी आपको इस कोर्सेज में कवर कराए जाएंगे। और मैं आपको बता दूं कि जो इस समय का जो समय है, मतलब नवंबर दिसंबर जो भी है, ये जो टाइम चल रहा है बहुत ही आप लोगों के लिए बढ़िया टाइम है। मतलब अगर आप सीखना चाहते हैं, अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप इस टाइम में अपने आप को अपग्रेड कर सकते हैं। उसका रीज़न ये है क्योंकि अभी क्या है, काम का जो है प्रेशर बहुत कम रहता है लोगों के पास और काम भी जो है कम रहता है। तो ऐसे टाइम पे आप क्या है अपने आप की नॉलेज को ज़्यादा से ज़्यादा इनहेंस कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है, अगर इस समय पे अगर आप कोर्स ज्वाइन करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। मतलब अपने आप को आप ज़्यादा टाइम दे पाएंगे या फिर आपने जो स्टडी करी है उसमें आप समझने में टाइम ज़्यादा से ज़्यादा दे पाएंगे, क्योंकि काम का जब प्रेशर नहीं रहता तो कोई भी चीज़ सीखने में आसान हो जाती है। तो मैं यही कहूँगा कि सभी लोग से, जो लोग आपने अपना अपने आप को अपग्रेड करना चाहते हैं वो एट ए टाइम पे कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं बता दूं आपको कि कोर्स की जो फ़ीस है वो भी बहुत ही रीज़नेबल है, बहुत लोएस्ट फ़ीस रखी हुई है मैंने, ताकि हर कोई सीख सके, चाहे वो फ्रेशर पर्सन हो, चाहे वो ऑलरेडी इस लाइन में काम कर रहा हो। मेरे पास कोर्स की कैटेगरीज बनी है, मतलब चाहे मेरे पास अगर फ्रेशर बंदा आता है तो उसके लिए भी हम कवर कराते हैं, और एडवांस लेवल पे अगर चाहता है तो वो कोर्सेज भी हमारी तरफ से अवेलेबल हैं। और मैं आपको बता दूं कि बहुत से ऐसे ट्रेनर बैठे हैं मार्केट में जो ट्रेनिंग तो बहुत अच्छे से देते हैं, लेकिन अगर उनकी बात की जाए मदरबोर्ड रिपेयर करने की तो शायद वो मदरबोर्ड ना रिपेयर कर पाएँ, शायद क्या वो रिपेयर ही नहीं कर पाएंगे। कहने का मतलब ये है, अगर ट्रेनिंग आपने ले ली और मदरबोर्ड रिपेयर नहीं कर पाए तो उस ट्रेनिंग का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ट्रेनिंग जब भी ले तो ऐसी जगह से ले जहां पर आपको ट्रेनिंग के साथ साथ, मतलब थ्योरी के साथ साथ एज ए प्रैक्टिकल भी मिले। यानी कि अगर आपकी टेबल पे बोर्ड आया है तो आपके हाथ में इतना हुनर होना चाहिए कि आप अपने हाथ से बोर्ड बना सके। अब आपने थ्योरी तो बहुत अच्छे से पढ़ ली, थ्योरी अच्छे से पढ़ ली, लेकिन जब बोर्ड आया आपके हाथ में तो अब आपको समझ ही नहीं आया कि मैं बोर्ड में चेक क्या करूं। तो ऐसी सारी समस्याओं से सॉल्व, ऐसी सारी समस्याओं से बचने के लिए आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में आपको लाइफ टाइम तक सपोर्ट रहेगा। मैं मानता हूँ लाइफ टाइम कहने वाली बात है, लेकिन जब आप कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं, कोर्स कंप्लीट करने के बाद आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी सपोर्ट की, क्योंकि हम उस लेवल तक आपको ट्रेंड करते हैं, उस लेवल तक आपको इंजीनियर बनाते हैं कि आप अपने से मदरबोर्ड बना सकें। तो मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा, तो जल्दी से जल्दी मेरा कोर्स ज्वाइन करिए और दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। कोर्स की डिटेल आपको नंबर पे मिल जाएंगी।